नमस्कार, Your Money के बजट स्पेशल शो में आपका स्वागत है। मैं हूँ स्वाति। बजट के दिन जब वित्त मंत्री अपना भाषण शुरू करते हैं तो आपका ध्यान इसी बात पर सबसे ज्यादा होता है कि वित्त मंत्री टैक्स को लेकर क्या ऐलान करेंगे। सभी इसी बात में लगे रहते हैं कि क्या करें और कैसे करें कि कमाई का कम से कम हिस्सा टैक्स के रूप में देना पड़े। बाजार में टैक्स सेविंग के लिए ढेर सारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं, लेकिन समझदारी तो इसी में है कि पैसे वही लगाएँ जहाँ टैक्स भी बचे और अच्छा खासा रिटर्न भी मिले। Your Money में आज हमारा पूरा फोकस है आपकी टैक्स प्लानिंग पर, और आज हम आपको इन्वेस्टमेंट के वो सारे रास्ते बताएँगे जो टैक्स भी बचाएँगे और आपके लिए अच्छा खासा रिटर्न भी आपको दिलाएँगे। Your Money के आज के स्पेशल प्रोग्राम में हम आपको बताएँगे कि टैक्स प्लानिंग क्यों अहम है और किस टैक्स सेविंग इंस्ट्रूमेंट में आपको कितना रिटर्न मिलता है। और ये बताने के लिए हमारे साथ हैं हमारे खास मेहमान financial planner, freedom financial planner से सीईओ सुमित वैद। सुमित, बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो में आपका।
धन्यवाद।
हम सुमित नॉर्मली शो में बात करते हैं फाइनेंशियल प्लानिंग की। हम ये बताते रहते हैं अपने व्यूअर्स को कि आप एक गोल फिक्स कीजिए और उसके हिसाब से अपनी सेविंग या इन्वेस्टमेंट शुरू कीजिए।
हम्म।
टैक्स प्लानिंग एक ऐसा टर्म है जो फेमिलियर नहीं, जिससे लोग हमारे जो व्यूअर्स होंगे उनको लगता है पहले प्लानिंग कर लें अपने पैसों की, तो उसके बाद हम देखते हैं टैक्स प्लानिंग कैसे करनी है।
हम्म।
लेकिन ये सभी करते जरूर है, इनडायरेक्टली अनइंटेंशनली करते जरूर है।
हम्म। हम्म। जरूर।
तो सबसे पहले आपसे यही जानना चाहेंगे हम कि टैक्स प्लानिंग क्यों जरूरी है, क्यों करना चाहिए? किसी भी फाइनेंशियल ईयर के शुरू होते ही हम क्यों कहते हैं कि आप अभी से टैक्स बचाने शुरू कीजिए?
आप बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसलिए अच्छा क्वेश्चन है कि आपने ये बोला कि साल के शुरू से टैक्स प्लानिंग करना चाहिए। टैक्स प्लानिंग का बेसिक पर्पस टैक्स सेविंग है। एफिशिएंट टैक्स प्लानिंग का मतलब है कि किस तरह से जो गवर्नमेंट ने आपको सहूलियत दी है through various section and action of income tax act, उनके तहत आप इस तरह से इन्वेस्ट कीजिए कि आपका रिटर्न भी बढ़े और आपकी इनकम टैक्स का आउटगो भी कम हो। जो आपको एक फैसिलिटी गवर्नमेंट ने दी है उसका यूज करना बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, इसलिए टैक्स प्लानिंग एफिशिएंट हो जाती है। मगर टैक्स प्लानिंग में सबसे इंपॉर्टेंट बात स्वाति टाइमिंग की है।
हम्म हम्म
अमूमन ये देखा गया है हिंदुस्तान में टैक्स प्लानिंग का सीजन जनवरी, फरवरी, मार्च, लास्ट क्वार्टर। आप रोड पे चले जाइए, आपको इस टाइम इंश्योरेंस की सबसे ज्यादा होर्डिंग नजर आएँगी।
हम्म
आप टीवी में देखिए, इस टाइम आपको म्यूचुअल फंड के इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम्स के ऐड नजर आएँगे, या पेपर में कोई टैक्स सेविंग के बारे में बोल रहे हो।
जी।
हिंदुस्तान में हर चीज लास्ट में करने की आदत है या शौक है, जो भी आपको लीजिए, टैक्स प्लानिंग में ये बहुत गलत पड़ जाता है बिकॉज आप लास्ट में करते हैं, आपके पास टाइम नहीं रहता। कई बार हमने देखा कि आपके डिसीजन जो है इमोशनल होते हैं, ठीक नहीं होते हैं। और इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल दूंगा आपको। इमोशनल का मतलब है, कई बार हमने देखा है लोग टैक्स प्लानिंग के लिए हर साल नई इंश्योरेंस पॉलिसी लेते हैं, जबकि उनको पिछला रिन्यूअल देके भी वो फैसिलिटी मिल सकती है, बिकॉज उन लोगों को समझ नहीं आता है 28 फरवरी तक आपको अपना कंपनी में डॉक्यूमेंट देने हैं, तो काफी you know भागा दौड़ी मचती है, वो गलत चीज है।
हम्म हम्म देना होता है।
टैक्स प्लानिंग करिए मगर साल के शुरू से, साल के एंड में नहीं।
हम्म। ऑल राइट, जब हम बोलते हैं कि फाइनेंशियल प्लानिंग आपके लिए ज़रूरी है और साथ ही टैक्स प्लानिंग भी, तो हम कैसे इसको शुरू से ही, मतलब साल की शुरुआत से ही अपने फाइनेंशियल प्लानिंग का हिस्सा बनाकर चल सकते हैं?
सबसे पहला स्टेप जो हमारी फाइनेंशियल लाइफ में अपनी खुशी के लिए, हैप्पीनेस के लिए आता है, वो आता है एक फाइनेंशियल प्लान बनाना।
हम्म।
हम अपना फैमिली का फाइनेंशियल प्लान जैसे ही बनाते हैं, हमारा फाइनेंशियल प्लानर का उसमें एक रोल है। अगर वो सर्टिफाइड फाइनेंशियल प्लानर है, CFP from Financial Planning Standards Board of India, तो उनको ट्रेनिंग दी जाती है कि जब आप लोगों का फाइनेंशियल प्लान बनाए, उसमें जब आप इंस्ट्रूमेंट्स सजेस्ट करें कि आपको इस गोल को अचीव करने के लिए इस जगह पे इन्वेस्ट करना है या इंश्योरेंस के लिए ये प्रोडक्ट लेना चाहिए, आप उस समय उस समय प्रोडक्ट्स की चॉइस टैक्स के ऊपर कीजिए।
हम्म।
मतलब मान लीजिए कि मेरे को आपका मेडिकल इंश्योरेंस करवाना है, सो मेरा सजेशन आपको रहेगा कि आप मेडिकल इंश्योरेंस जल्दी से जल्दी दीजिए, बिकॉज मेडिकल इंश्योरेंस में सेक्शन 80D के तहत आपका टैक्स बचता है।
हम्म। हम्म।
इसी तरह से लाइफ इंश्योरेंस, इसी तरह से पीपीएफ, इसी तरह से अगर इक्विटी फंड्स में मैंने आपकी इन्वेस्टमेंट करानी है और आपका ड्यूरेशन होल्डिंग का तीन से तीन साल से ऊपर है, तो साल के शुरू से ही as a financial planner I advise you कि आप इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम में पैसा लीजिए। अगर मेरे को डेट की एलोकेशन आपको सजेस्ट करनी है as a certified financial planner, PPF एक बहुत अच्छा रूप है।
हम्म।
तो जैसे ही आप फाइनेंशियल प्लान बनाते हैं, उसमें जब आप इंस्ट्रूमेंट फिट करना शुरू करेंगे एक्शन प्लान के अंदर, वहां पे टैक्स प्लानिंग का फिल्टर लगा दीजिए। वो जरिया सोचिए कि ये इस, इस, इस पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट से मेरा टैक्स बचता है नहीं बचता, और उसको उस तरह से आप इन्वेस्ट करते चले जाइए साल के शुरू से, तो साल के एंड में आके आपको भागना नहीं पड़ेगा।
देखिए, इंस्ट्रूमेंट्स तो बहुत है सुमित, इसके बारे में आगे बात करेंगे।
हाँ जी।
अगर मान लीजिए छः आठ इंस्ट्रूमेंट है जिसके आप जिसमें इन्वेस्ट करके आप टैक्स बचा सकते हैं, तो अपने पोर्टफोलियो में हम किन किन इंस्ट्रूमेंट्स को जगह दें, ये भी डिसाइड करना बहुत मुश्किल काम है।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो कोई एक आम इंसान जो हम मान लीजिए एक उदाहरण के तौर पे तीस बत्तीस साल का, जिसकी पचास हजार की सैलरी हो हर महीने, अगर उसको अपने फाइनेंशियल प्लानिंग में टैक्स प्लानिंग को भी साथ में रखना है, तो मोटा मोटा कौन से वो इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस को ध्यान में रखेगा?
हम्म हम्म। हम्म बिल्कुल। ओके, जरा सा लंबा आंसर है, अगर आपको बीच में ब्रेक लेना पड़े तो आप ले लीजिएगा।
जरूर जरूर।
<laughs> सबसे पहले फाइनेंशियल प्लानिंग का एम्फेसिस होता है डिजास्टर प्लानिंग पे।
जी।
सो, बत्तीस साल के हैं तो उन्हें अपनी इमरजेंसी प्लानिंग करनी चाहिए कि किस तरह से वो अपने आप को प्लान कर सकते हैं।
हम्म।
इमरजेंसी प्लानिंग का मतलब है कि अगर वो सैलरीड हैं तो अपने छः सात महीने की सैलरी को अलग रखें कि अगर कल खुदा ना खास्ता आपकी जॉब चली जाए तो आपके पास बफर हो।
हम्म। हम्म।
अब ये जो पैसा है टैक्स सेविंग के पॉइंट ऑफ व्यू से आप कहाँ डाल सकते हैं, इसको आपने सोचना है।
जी।
यूजुअली इतने छोटे पीरियड के लिए आप टैक्स सेविंग नहीं कर सकते हैं, अनटिल अनलेस आप एक लिक्विड फंड में डाल रहे हैं जिसमें आपको टैक्स कम लगता है मगर टैक्स सेविंग नहीं होती।
हम्म।
तो डिजास्टर प्लानिंग में आप कोई टैक्स सेविंग नहीं कर सकते। उसके बाद हम चलते हैं next point, risk planning.
जी।
Risk के अंदर सबसे पहला हमारा रिस्क प्लानिंग होती है कि हम हमारी जो इनकम है फैमिली के अंदर आ रही है उसको हम कैसे अश्योर करें कि कल अगर हम हैं नहीं हैं, खुदा ना खास्ता किसी वजह से मेन अर्निंग मेंबर को कुछ हो जाता है, फैमिली की इनकम बंद हो जाती है, तो उस टाइम के लिए हमें लाइफ इंश्योरेंस चाहिए।
हम्म।
Now life insurance specially pure term cover बहुत अच्छा इंस्ट्रूमेंट है अपने आप में टैक्स प्लानिंग करने के लिए अंडर सेक्शन 80C।
तो इसलिए हमें देखना चाहिए कि कौन कौन से ऐसे इंस्ट्रूमेंट है जिसके थ्रू हम रिस्क प्लानिंग के वक्त अपना टैक्स बेनिफिट ले सकते हैं। इसी तरह से हेल्थ इंश्योरेंस सेक्शन 80D का बेनिफिट मिलता है आपको। आपको बाकी सब जो इंश्योरेंसेज हैं उसके अंदर आप देख सकते हैं कि किसमें बेनिफिट है या नहीं। तो रिस्क प्लानिंग हो गई आपकी। उसके बाद चलते हैं किस तरह से आप अपने ड्रीम्स को गोल्स में कन्वर्ट करेंगे। तो अब बत्तीस साल के हैं तो मैं अजम्पशन लेता हूं कि उनके छोटे बच्चे होंगे, education of children, buying of house या कोई और रिटायरमेंट का गोल उनका हो सकता है जो लंबे समय का हो, तीन साल से ऊपर। जब भी तीन साल से ऊपर के गोल की प्लानिंग करें, उसमें इक्विटी और डेट इंस्ट्रूमेंट को चूज करते वक्त ये देखिए कि उस पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट में टैक्स सेविंग है या नहीं।
हम्म।
इक्विटी में equity linked saving schemes fit होती हैं, डेट में पब्लिक प्रोविडेंट फंड फिट होता है, पोस्ट ऑफिस की अलग अलग स्कीम्स फिट होती हैं।
हम्म। हम्म।
इस तरह से आप चूज करते हुए अपना फाइनेंशियल प्लान को पूरा कर सकते हैं। बट फिल्टर पहले फाइनेंशियल प्लानिंग का है, उसके बाद टैक्स प्लानिंग का है।
हम्म।
अमूमन हमने ये देखा है लोग उल्टा करते हैं।
हम लोग जस्ट इन टाइम प्लानिंग करते हैं नॉर्मली।
बिल्कुल, और उसमें पहले टैक्स प्लानिंग डाल देते हैं, उसके बाद देखते हैं कि किस चीज में इसको फिट करें।
हम्म।
वो गलत अप्रोच है।
और एक चीज़ यहाँ पर ये भी ध्यान देने वाली होती है सुमित, जब हम पीएफ में पैसा हमारा कटता है, प्लस बहुत सारी फैमिली के होम लोन के ईएमआई जा रहे होते हैं, बच्चों की ट्यूशन फीस वो देते रहते हैं जिन पे टैक्स छूट मिलती है उनको ऑलरेडी, क्या अपनी टैक्स प्लानिंग करने में इन सब चीज़ों को भी कैलकुलेट करना ज़रूरी है?
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म। बहुत जरूरी है। दो चीजें आपको हमेशा ध्यान रखनी चाहिए जब भी आप अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग के अंदर टैक्स प्लानिंग करें, इनकम और एक्सपेंसेस।
हम्म।
तो इनकम तो आपकी इनकम क्लियर हो गई, एक्सपेंसेस को जब आप एनालाइज करेंगे तो जब आप घर की ईएमआई दे रहे हैं वो एक एक्सपेंस है।
हम्म। हम्म।
इसी तरह से अगर आप बच्चों की ट्यूशन फी दे रहे हैं वो एक एक्सपेंस है। गवर्नमेंट ने कुछ एक्सपेंसेस पे भी आपको टैक्स सेविंग करने का मौका दिया है, तो आप अपने चार्टर्ड अकाउंटेंट या फाइनेंशियल प्लानर के साथ बैठिए और एनालाइज कीजिए कि ट्यूशन फी, हाउसिंग लोन, इन सब की रिपेमेंट में क्या-क्या टैक्स ब्रेक अवेलेबल है, जिसको लेते हुए आप अपनी टैक्स सेविंग की जो लिमिट है उसको कम कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। एग्जैक्टली। चलिए वक्त है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद आपको हम बताएंगे कि टैक्स बचाने के कितने सारे इंस्ट्रूमेंट हैं और उनमें कितना रिटर्न और कितना रिस्क है। आप बने रहिए CNBC Aawaz के साथ।